Hello dear student, good morning. Myself Deepa Sharma, teacher of UKG class at MLP School Rajpura. Today I am going to start use of he and she. देखो बेटा, क्लास है यूकेजी, सब्जेक्ट है हमारा इंग्लिश और टॉपिक है यूज ऑफ ही और शी। आज मैं आपको बताऊंगी ही और शी का यूज़ कहाँ होता है। देखो बेटा, ही और शी का हिंदी मीनिंग होता है वह, दोनों का हिंदी मीनिंग एक ही होता है वह, लेकिन इसका यूज़ अलग अलग जगहों पर अलग अलग सेंटेंस में होता है। ही का यूज़ अलग होता है, शी का यूज़ अलग होता है। तो मैं आज आपको बताऊंगी ही का यूज़ कहाँ होता है और शी का यूज़ कहाँ होता है। देखो बच्चों, let's start. He use होता है मेल जेंडर के लिए। ही यूज़ होता है मेल जेंडर के लिए, जैसे son, boy, brother, man, husband. कहाँ यूज़ होता है he? Son, boy, brother, man, husband, यानी मेल जेंडर के लिए, यानी पुरुष जाति के लिए ही का यूज़ होता है। और सी का यूज़ होता है फीमेल जेंडर के लिए। सी का यूज़ होता है फीमेल जेंडर के लिए, यानी स्त्री जाति के लिए, जैसे डॉटर, गर्ल, वुमेन, सिस्टर। कहाँ का यूज़ होता है? डो, जैसे फीमेल जेंडर कौन कौन से होते हैं? डॉटर, गर्ल, वुमेन, सिस्टर। यहाँ पे हम सी का यूज़ करेंगे। तो देखो, मैं आपको कुछ सेंटेंस बता रही हूँ, सेंटेंस समझा, सेंटेंस बता के समझा रही हूँ कि ही का यूज़ कहाँ पर होता है। देखो पहले ही का यूज़, जैसे कि सेंटेंस लिखा हुआ है, he is reading a book, वह एक किताब पढ़ रहा है। तो किताब पढ़ रहा है तो हमें सेंटेंस से पता चल रहा है कि वह मेल जेंडर है, यानी पुरुष जाति है, तो इसमें क्या आएगा? ही। नेक्स्ट है he plays cricket, वह क्रिकेट खेलता है। खेलता है, इसी से हमें पता लग रहा है कि ये मेल जेंडर है, तो इसमें क्या करेंगे हम? ही का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है हमारा this is Rohan, यह रोहन है। रोहन, रोहन किसी मेल का नाम है, यानी मेल जेंडर है, तो, तो dash he is, is a student of class first, तो वह कौन सी क्लास का स्टूडेंट है? फर्स्ट क्लास का स्टूडेंट है। कौन? रोहन। रोहन क्या है हमारा? मेल जेंडर, तो यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे? ही का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है हमारा this is mister Shyam, यह मिस्टर श्याम है। डैश is Rohan's father, वह रोहन के पिताजी है। जो मिस्टर श्याम है वो रोहन के पिताजी है। डैश, तो इसमें क्या आएगा? ये क्या है? ये मेल जेंडर। मेल जेंडर के लिए क्या यूज़ करेंगे? ही का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या आएगा? ही। यहाँ पे क्या आएगा? ही। अब देखो हम शी का यूज़ देखो कैसे करते हैं। शी का यूज़, फर्स्ट सेंटेंस है she is learning English, वह इंग्लिश सीख रही है। वह अंग्रेज़ी सीख रही है।
तो हमें पता लग रहा है सीख रही है, सेंटेंस से पता चल रहा है कि ये फीमेल जेंडर है, तो इसमें क्या यूज़ करेंगे? शी। नेक्स्ट है हमारा this is Geeta. This is Geeta, यह गीता है। गीता क्या है हमारी? फीमेल जेंडर, यानी किसी लड़की का नाम है। तो इसी का सेंटेंस बताती हूँ मैं। Dash went to school, dash went to school. तो हमें डैश में भरना क्या भरना? दिस इज़ गीता, यह गीता है। गीता एक लड़की का नाम है, लड़की मतलब फीमेल जेंडर का नाम है, तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे? शी। फीमेल जेंडर के लिए क्या यूज़ करेंगे? शी। तो शी वेंट टू स्कूल, वह स्कूल गई है। नेक्स्ट सेंटेंस देखो, this is my mother, this is my mother, यह मेरी माता है। डैश इज ए टीचर। तो हम इस डैश में क्या भरेंगे? सेंटेंस क्या है हमारा? दिस इज माई मदर, यह मेरी माता है। तो मदर हमारा फीमेल जेंडर है, तो फीमेल जेंडर के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? शी। तो शी इज ए टीचर, हमारा सेंटेंस बन जाता है शी इज ए टीचर, वह एक अध्यापिका है। ठीक है बच्चों, आई होप मेरी आपको ये वीडियो सबकी समझ में आ गई होगी। तो आज आपको ये यूज़ ऑफ ही और सी का समझ में आ गया होगा। Thank you, have a nice day.